जलवायु संकट को सुलझाने के लिए कई तरीके अपनाने होंगे, जिनमें से एक है शैवाल। ये मानना है शेफ कैलम मनरो का। वो हर दूसरे दिन स्कॉटलैंड के आइल ऑफ स्काई द्वीप पर समुद्री शैवाल इकट्ठा करने के लिए आते हैं।
You better dig around, I guess, and find something maybe in here.
Do you do this every week then?
I do it maybe twice or three times a week actually. We come out.
Oh wow.
Yeah.
यहाँ जो सबसे अच्छा है वो है समुद्री स्पेगेटी।
See this one here, which I would say uh, up there with the best, is sea spaghetti.
आप समझ सकते हैं कि इसे समुद्री स्पेगेटी क्यों कहा जाता है।
You can tell why it's called sea spaghetti.
इसका स्वाद हल्का है, लेकिन आप इसे बिल्कुल स्पेगेटी की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं।
It just looks exactly like this. Again, it's a, it has a subtle flavour, um, but you can use it just as you would spaghetti.
साथ मिलकर जलवायु कार्यकर्ता शोना कैमरन और शेफ कैलम मनरो समुद्री शैवाल को वापस रसोई में लाने की कोशिश कर रहे हैं।
Yeah, it doesn't have the same issues with blooms and the changing of temperature in the water like bivalves do.
मछली और मांस के लिए एक नवीकरणीय विकल्प के रूप में समुद्री शैवाल पूरे साल मिलने वाली समुद्री सब्जी है। वे अपने विचारों को स्कूलों के साथ भी साझा कर रहे हैं।
How do we eat as humans change the climate?
मनुष्य जलवायु को कैसे बदलते हैं?
Seaweeds and bivalves are a huge part of culture here for centuries, millennia, people have eaten these species.
seaweed और बायवॉल्व यहाँ की संस्कृति का एक बड़ा हिस्सा हैं। सदियों से लोग इन प्रजातियों को खाते आए हैं, लेकिन अब हम इनसे थोड़ा दूर हो गए हैं। हम लोगों को वापस उस परंपरा से कैसे जोड़ सकते हैं?
How can we sort of reconnect with that tradition?
शोना कैमरन के लिए समुद्री किनारे बगीचे जैसे हैं।
Somewhere that we use in responsible way, and maybe how small scale community enterprises could start to use it as a way to support their local economy.
कहीं जहाँ हम ज़िम्मेदारी से कुछ उगा सकें और उसका इस्तेमाल कर सकें। साथ ही ये भी बताएँ कि कैसे छोटे स्तर के सामुदायिक उद्यम इसका प्रयोग अपनी स्थानीय अर्थव्यवस्था को मज़बूत करने में कर सकते हैं।
इयन माथेसन भी आइल ऑफ स्काई द्वीप के समुद्री शैवाल की खेती से कमाई करना चाहते हैं। वो प्रशिक्षित मछुआरे हैं, लेकिन पिछले दो सालों से वो अलग काम के रूप में समुद्री शैवाल की खेती कर रहे हैं। उनका कहना है कि ये अधिक टिकाऊ है, लेकिन सबसे पहले उन्हें ये पता लगाना है कि इस इलाके के पानी में कौन से किस्म का समुद्री शैवाल सबसे अच्छी तरह उगता है।
Uh, to begin with, we'll be using this for biostimulants, um, but we need to send off for testing first, see what kind of um, nutrients and minerals it has, and then once we've uh, discovered that, we'll, we'll know what we want to do after that.
सबसे पहले हम इसका इस्तेमाल बायोस्टिमुलेंट बनाने में करेंगे, लेकिन पहले हमें इसकी जांच के लिए लैब में भेजना होगा ताकि ये पता चल सके कि इसमें कौन से पोषक तत्व और खनिज मौजूद हैं। जांच के बाद पता चलेगा कि आगे इसके साथ क्या करें।
इयन माथेसन और दूसरे उद्यमियों ने 40 हेक्टेयर में खेत तैयार करवाया है।
We'll be putting in half the total farm area, and that should produce around 200 tonnes of uh, kelp first year.
हम इस साल फार्म का आधा हिस्सा इस्तेमाल करेंगे, जिससे पहले साल लगभग 200 टन समुद्री घास निकलने की उम्मीद है। अगले साल हम बाकी बचे हिस्से का इस्तेमाल करेंगे, तो 400 टन उत्पादन का अंदाज़ा है।
Um, and then the following year we'll put in the other half, so already we'll be up to 400 tonnes.
पर्यटन के साथ साथ सालमन मछली पालन भी आइल ऑफ स्काई द्वीप के सबसे महत्वपूर्ण उद्यमों में से एक है। ये रोजगार तो देता है, लेकिन एक्वाकल्चर से पर्यावरण को भी नुकसान पहुँचता है। हाल के वर्षों में समुद्री शैवाल की खेती करने वाले किसान द्वीप के आसपास बस गए हैं। कुछ खेतों में पहले से ही उत्पादन हो रहा है। स्काई के समुद्री शैवाल दो मीटर से भी ज्यादा लंबे हो सकते हैं।
और यह पूरी तरह से बिना किसी रासायनिक खाद के उगता है। अब तक प्रोसेसिंग सबसे बड़ी चुनौती रही है। ये बाजार की ऐसी खाली जगह है जिसे एलिसन बेकर भरना चाहती हैं। उनकी स्टार्टअप कंपनी इको कैस्केट को स्कॉटिश सरकार से मदद मिली है।
This seaweed is going to go into a project for animal feed, um, but it's also this particular variety of kelp is uh, very good for, for biostimulants as a soil improver.
ये समुद्री शैवाल पशुओं के चारे के एक शोध परियोजना में इस्तेमाल किया जाएगा, लेकिन खास तौर पर शैवाल की ये किस्म मिट्टी को उपजाऊ बनाने वाले बायोस्टिमुलेंट्स के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है।
एलिसन बेकर और उनके साथी इस छोटे उद्योग के तेजी से बढ़ने की संभावना पर भरोसा कर रहे हैं, लेकिन अभी तक बड़े पैमाने पर व्यावसायिक उपयोग उम्मीद से धीमा रहा है।
We want to be
हम बड़ी मात्रा में समुद्री शैवाल प्रोसेस करने में सक्षम होना चाहते हैं, जिसे बाजार में बेचा जा सके, क्योंकि इससे इस उद्योग को बढ़ावा मिलेगा।
um, that can go onto a commercial market uh, because that will promote the, the growth of the industry because farmers will be able to grow to order, they'll be able to increase the size of their farms and grow more seaweed.
किसान ऑर्डर के अनुसार उत्पादन कर सकेंगे, वे अपने खेतों का आकार बढ़ा सकेंगे और अधिक समुद्री शैवाल उगा सकेंगे।
स्काई में समुद्री शैवाल की खेती सालमन उद्योग की जगह लेने से बहुत दूर है, लेकिन द्वीप के निवासी इस विचार को अपनाने के लिए तैयार दिखते हैं। दक्षिणी ब्रिटेन के विपरीत, जहाँ मछुआरों ने नए उद्योग का विरोध किया है, स्काई के निवासी योजना बनाने की प्रक्रिया में सक्रिय रूप से शामिल हैं। शेफ कैलम बनरो कहते हैं, लोगों को बस इसकी आदत डालनी होगी, फिर इसे ढूंढना होगा।
Think about it like any other vegetable, any other thing in the sea.
ये किसी भी दूसरी सब्जी की तरह होता है, फर्क सिर्फ इतना है कि ये समंदर में उगता है।
Um, yeah, so definitely maybe uh, shift the mentality that maybe more people try seaweed salad and, and
हाँ, ये जरूर है कि लोगों की सोच में थोड़ा बदलाव लाना होगा। उम्मीद है कि ज्यादा से ज्यादा लोग समुद्री शैवाल का सलाद खाने की कोशिश करेंगे और फिर ये चीज आम हो जाएगी।
more normal.
समुद्र वाकई एक खजाना है और समुद्री शैवाल की खेती इसे बचाने में काफी मददगार हो सकती है।